अब हमारा जो एक I am user है उसको भी हम डिलीट कर देते हैं क्योंकि हमने क्लस्टर डिलीट कर दिया। अब हम ए डब्ल्यू एस के कंसोल पे चले जाते हैं, तो यहाँ पे I am में आ जाते हैं, तो यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। तो हम अपने रूट अकाउंट से लॉगिन है, तो जो हमने एक आनिया यूज़र क्रिएट किया था उसको अब क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। यूज़र्स, ये आनिया यूज़र, ये उसकी एज वगैरह बता रहा है कि कब है। तो हम कुछ भी हमारे क्लस्टर से रिलेटेड, तो ये क्या करता है, the following user will be permanent including all user data, user credential, user inline policies. तो recent active usually appears within. तो ये हमने कुछ नहीं, हमने क्या करना है, तो यहाँ पे हमने इसको डिलीट कर देना। तो ये हमारा ये डिलीट हो गया। और हमने एक वो S three पे भी जाके चेक कर लेना है कि कुछ हमारा कुछ रेजिडुअल तो नहीं है। तो ये भी हमें ये नहीं चाहिए, तो इसको हम पहले क्या कर देते हैं, एम्प्टी। एम्प्टी में हमने परमानेंटली डिलीट, क्योंकि हमने जो बकेट क्रिएट की थी उसको भी हम डिलीट कर देते हैं। हम कुछ भी रिसोर्सेज नहीं चाहते हैं। तो ये इतने ऑब्जेक्टिव्स वगैरह डिलीट हो गए। वापस इसमें फिर आते हैं। अब हम बकेट को भी क्या कर देते हैं, तो ये इसका नाम बकेट का रख देते हैं। हम कमांड लाइन से भी डिलीट कर सकते थे, तो यहाँ से हमने तो बिल्कुल अब हमने जो सारे रिसोर्सेज वगैरह हैं वो हमने क्या कर दिए, ज़रूरत नहीं है हमने सारे वो।